Bilingual Study में आपका स्वागत है। मैं हूं एम एम आलम। आज आपके लिए मैं लेकर आया हूं 12th के भूगोल का कुछ Objectives। अगर आप I.A का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित हो सकता है। Objectives को कवर किया गया है एक्सप्लेनेशन के साथ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। चैनल में नए मेहमान हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत सारा मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, तो एक लाइक तो बनता है, तो लाइक कर दीजिए बिना देखे बिना समझे। तो चलिए अगला पहला क्वेश्चन इसमें है, एंथ्रोपोजियोग्राफी पुस्तक के लेखक कौन है? पूछ रहा है कि एंथ्रोपोजियोग्राफी पुस्तक जो है इसके लेखक कौन है, राइटर कौन है, ऑथर कौन है? तो Ratzel, Huntington, Semple, Jeans Bruns. तो सही जवाब क्या हो जाएगा? फ्रेडरिक रेटजेल, जिसे मानव भूगोल का पिता कहा जाता है। इसने मानव भूगोल का परिभाषा दिया है कि मानव भूगोल मानव समाज और धरातल के बीच का संश्लेषित अध्ययन है। मानव समाज और धरातल के बीच का संश्लेषित अध्ययन है। इसे मानव भूगोल का पिता कहा जाता है, जनक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कहा जा रहा है कि भारत में जनगणना कितने वर्षों के अंतराल पर की जाती है? 12 वर्ष, 8 वर्ष, 10 वर्ष, 15 वर्ष। तो आपको पता होगा पहली जनगणना कब हुई? अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। उसके बाद दूसरी अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में, और तब से प्रत्येक 10 वर्षों में जनगणना होती आ रही है। पिछली जनगणना दो हज़ार ग्यारह में हुई है, अगली जनगणना जो होगी वो 2021 में होगी, उससे पहले 2001 में हुई। मतलब हर 10 साल के अंतराल में भारत में जनगणना होती है। मतलब जन माने लोग, गणना माने गिनना, हर 10 साल में जनगणना होता है भारत में। तो आंसर क्या हो गया आपका? ग नंबर सी आंसर हो गया। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। कह रहा है कृषि के निम्नलिखित प्रकारों में से किसमें मुख्यतः रसदार फलों की खेती की जाती है? किसमें रसदार फलों की खेती की जाती है? तो रसदार देखिए ट्रक फार्मिंग क्या है, एक ट्रक वो अपने मार्केट तक एक रात में पहुंच जाए उसे ट्रक फार्मिंग कहते हैं। रोपण कृषि जिसमें बीज के जगह फ-, फसल के पौधे, छोटे पौधे या टहनियों का प्रयोग किया जाता है। बाजारी बागवानी कृषि वैसी बागवानी कृषि जो बाजार के निकट की जाती है। ठीक है, तो बच गया क्या? भूमध्य सागरीय कृषि वैसी की है ना, भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में खट्टे रसदार फलों की कृषि को भूमध्य सागरीय कृषि कहा जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? यही हो जाएगा भूमध्य सागरीय कृषि। इसमें रसदार फलों का, खट्टे फलों का उत्पादन किया जाता है। तो पूछा जा रहा है रसदार फलों का। तो चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में कौन सा आसियान का सदस्य देश है? बांग्लादेश, ब्राजील, ब्रुनई, मैक्सिको। तो क्या हो जाएगा आंसर? ब्रुनई। आपको पता होगा कि आसियान की स्थापना कब हुई? तो आसियान की स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को। कब? 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुई। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जकार्ता, जो इंडोनेशिया की राजधानी है। इसके दस सदस्य राष्ट्र हैं Indonesia, Thailand, Singapore, Malaysia, Philippines, Vietnam, Brunei, Cambodia, Laos, Myanmar. ठीक है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है आसियान का? Association of South East Asian Nation. तो चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। निम्नलिखित में से कौन संसार की सबसे बड़ी नदी है? देखिए बड़ी और लंबी में फर्क होता है, अंतर होता है, डिफरेंस होता है। अगर यहाँ लंबी पूछता तब क्या हो जाता है? नील नदी आंसर हो जाता। लेकिन यहाँ विश्व का पूछ रहा है, भारत का सब, भारत की सबसे बड़ी लंबी नदी कौन है? गंगा। विश्व की सबसे लंबी बड़ी नदी नील, लंबी नदी जो है नील है। लेकिन यहाँ पूछ रहा है क्या? सबसे बड़ी नदी। तो सबसे बड़ी नदी कौन है? अमेजन। कौन नदी है? अमेजन। तो ग बिल्कुल सही आंसर है इसका। तो चलिए लंबी पूछता तो नील होता। कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा नगर गंगा नदी का प्रमुख प्रदूषक है? हरिद्वार, वाराणसी, कानपुर, बक्सर। तो देखिए यहाँ पर आंसर तो होना चाहिए कानपुर। क्या होना चाहिए? क्योंकि कानपुर में चमड़ा फैक्ट्री बहुत ज़्यादा है, इसलिए सबसे ज़्यादा यहीं पोल्यूशन होता है। लेकिन किसी किसी जगह वाराणसी भी दिया हुआ है। तो कमेंट बॉक्स पे आप कमेंट जरूर करें। कह रहा किम्बरले क्यों विश्वविख्यात है? किम्बरले सोना के लिए, हीरा के लिए, प्लेटिनियम के लिए या चांदी के लिए? तो देखिए किम्बरले है कहाँ आपको? साउथ अफ्रीका में। और किम्बरले जो है किसके लिए फेमस है? विश्वविख्यात है चांदी के लिए। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस अवस्था तक मानव शैशवाकाल की अवस्था में रहता है? तो यह होगा इन्फेंसी एज जो है। देखिए मानव विकास का चार अवस्था है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, उसके बाद आपका <clears throat> क्या होता है युवावस्था और प्रौढ़ावस्था। तो शैशवावस्था का काल जो है ये पहला अवस्था ये जीरो से लेकर के दो वर्ष तक होता है। कितना तक? Zero to two year. तो आपका यहाँ पर जो है चारों ऑप्शन गलत है, इसलिए अलग से आप रख लिख लीजिए कि शैशवावस्था क्या होता है, जीरो से लेकर के दो वर्ष तक की आयु को शैशवावस्था कहा जाता है, जबकि दो से बारह को आपका बाल्यावस्था और बारह से अट्ठारह उन्नीस तक को आपका क्या क्या तो युवावस्था या किशोरावस्था कहा जाता है, और अट्ठारह के बाद या उन्नीस के बाद को प्रौढ़ावस्था कहा जाता है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए, निम्नलिखित में से किस देश में मानव विकास का स्तर ऊंचा नहीं है? देखिए नॉर्वे का सबसे अच्छा है मानव विकास, मतलब S D I human development index जो है सबसे अच्छा आपका नॉर्वे का है, जापान का भी अच्छा है, मिस्र का भी अच्छा है। तो आंसर हो जाएगा आपका क्या? जिबूती, इसका खराब है। तो यहाँ पूछ रहा है ऊंचा नहीं पूछ रहा, क्या पूछ रहा है आपका? ऊंचा नहीं है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि प्रति वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या को जनसंख्या क्या कहते हैं? तो आपने पढ़ा होगा जनसंख्या घनत्व का कि प्रति एक वर्ग किलोमीटर में रह रहे मानवों की कुल संख्या को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी, सी, ग number, sorry, C number answer हो जाएगा। निम्नलिखित देशों में से किसमें सर्वाधिक लिंगानुपात पाया जाता है? सर्वाधिक लिंगानुपात मतलब महिलाओं की संख्या अधिक, पुरुषों की संख्या कम, जिसको सबसे अच्छा लिंगानुपात भी कहा जाता है। तो आपने पढ़ा होगा कि सबसे अच्छा लिंगानुपात, सर्वाधिक लिंगानुपात किसका है? लेटविया का है। ठीक है, जापान, जर्मनी, फ्रांस इस इसका कम अच्छा है, लेकिन सबसे ज़्यादा यहाँ पर महिलाओं की संख्या पुरुषों की संख्या से अधिक है। रूस के टुंड्रा भाग में रहने वाली आदिम जाति इनमें से कौन है? तो बेदा, किकियू, याकूत, गोचू। तो रूस के जो टुंड्रा भाग है, किस भाग में? टुंड्रा भाग में कह रहा है, तो इसमें कौन सी जनजाति आदिम जाति पाई जाती है? तो ये आपको याकूत पाई जाती है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन एक एक क्वेश्चन को बड़ा डीपली बता रहा हूं ताकि दूसरा Objective इससे बन जाए। World wide web W W W के आविष्कारक कौन है? देखिए इसके डब्ल्यू डब्ल्यू के आविष्कारक कौन है? Ray Tomlinson, John Berger, Tim Berners Lee, Vint Cerf. तो देखिए याद रखिएगा कि इसके तीन आदमी संस्थापक हैं, आविष्कारक हैं। तो इसमें तीन आदमी कौन है? टीम है, बर्नर्स है, उसके बाद ली। तो आंसर क्या हो गया आपका? गो। अगला क्वेश्चन है, स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ? तो स्वेज नहर कब बनकर तैयार हो गया? अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। आपका क सही है। स्वेज नहर कहाँ <clears throat> किसको किससे जोड़ती है? लाल सागर को भूमध्य सागर से। इसकी कुल लंबाई कितनी है? इसकी कुल लंबाई एक सौ अड़सठ किलोमीटर है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए। निम्नलिखित में से कौन प्रथम भारतीय उपग्रह है? उपग्रह किसे कहते हैं? जो ग्रह की परिक्रमा करते हैं। और यहाँ पर कौन सा उपग्रह है? ये कृत्रिम उपग्रह है जो मानव के द्वारा स्थापित किया जाता है। तो भारत का सर्वप्रथम जो है कृत्रिम उपग्रह जो है वो कौन है? आर्यभट्ट, भास्कर, रोहिणी, एप्पल। तो कौन है इसका आंसर हो जाएगा आर्यभट्ट। आर्यभट्ट को कब स्थापित किया गया था? 19 अप्रैल 1975 ईस्वी को इसको स्थापित किया गया इसरो से, इसरो ने किया था इसको। एशिया की सबसे बड़ी मलिन बस्ती धारावी कहाँ स्थित है? तो धारावी है कहाँ? मुंबई। मुंबई कहाँ है? भारत में। तो एशिया की सबसे मलिन बड़ी मलिन बस्ती है वो कौन है आपका? धारावी, याद रखिएगा। ये कहाँ है? भारत के मुंबई में भी, ये मुंबई में याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्राचीनतम सुविकसित सुविकसित नगर पाए गए हैं? तो हांगहो, सिंधु, नील नदी घाटी, मेसोपोटामिया। देखिए चारों जगह जो है आपको नगर पाए गए हैं, सुविकसित नगर, लेकिन इसमें से जो है किस क्षेत्र में प्राचीनतम, सबसे प्राचीनतम जो है वो कहाँ का है? आपको नील नदी घाटी का। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। बलाश निम्नलिखित में से किस भौगोलिक अवधारणा से संबंधित है? नियतिवाद, संभववाद, नवनियतिवाद, इनमें से कोई नहीं। देखिए आपने पढ़ा होगा जो वो <clears throat> Griffith Taylor है वो नवनिश्चयवाद से हैं, तो उसी तरह बलास जो है ये नवनियतिवाद से है। तो ऑप्शन क्या हो गया आपका? ख। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन शैक्षिक नगर है? सलेम, गांधी बस्ती, कटनी, मुगलसराय, आपको पता होगा इसका नया नाम क्या हो गया? दीनदयाल उपाध्याय। तो अब क्या हो जाएगा आंसर, क्या हो जाएगा यहाँ पे? यहाँ पर रुड़की जो है ये आपको शैक्षिक एजुकेशनल टाउन है, टाउन। भारत में जलोढ़ मिट्टी के क्षेत्र में किस प्रकार की बस्तियां की प्रमुखता? जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी क्या होती है? उपजाऊ होती है, धान की खेती के लिए उपयुक्त माना जाता है। तो ऐसे क्षेत्रों में जहाँ धान की खेती होती है, बिहार, पश्चिम बंगाल, सबसे अधिक धान का उत्पादन पश्चिम बंगाल करता है। तो ऐसे क्षेत्रों में आपको जनसंख्या घनत्व अधिक देखने को मिलेगा। 2001 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य आपका पश्चिम बंगाल था, जबकि 2011 में बिहार हो गया। तो इसलिए यहाँ पर जो बस्तियाँ होगी वो गुच्छित बस्तियाँ होगी। ऑप्शन क बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा तेल शोधन कारखाना कहाँ है? तो तेल शोधन कारखाना वैसा कारखाना जिसमें तेल को रिफाइन किया जाता है, तेल को साफ किया जाता है। तो ये बरौनी, मथुरा, हल्दिया, जामनगर, ये सभी क्या है? तेल शोधन कारखाना। तो सबसे बड़ा जो तेल शोधन कारखाना है ये जामनगर गुजरात में है, जो रिलायंस कंपनी का है, मतलब निजी क्षेत्र का। ये कहा जाता है कि अपने क्षमता के अनुसार भारत ही नहीं विश्व का सबसे बड़ा तेल शोधन कारखाना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हेमेटाइट अयस्क से किस धातु का उत्पादन होता है? हेमेटाइट क्या है? आपको लोह अयस्क आपने पढ़ा होगा कि चार प्रकार के लोह अयस्क होते हैं। तो कौन कौन? मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट और सीडेराइट। तो हेमेटाइट अयस्क से क्या प्राप्त होता है? आपको लोहा प्राप्त होता है। यह लोह अयस्क है। अयस्क मतलब जिसमें गंदगी हो, जमीन के अंदर से जब लोहा निकाला जाता है तो उसमें गंदगी होती है और लोहा का अंश होता है। तो सबसे अच्छा लोहा कौन होता है? आपको मैग्नेटाइट। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा भारत का हुगली औद्योगिक प्रदेश किस राज्य में स्थित है? तो हुगली जो है आपको हुगली नदी जो पश्चिम बंगाल है, आपको पता होगा कि वो हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। तो आपका आंसर क्या हो गया? पश्चिम बंगाल। क्या हो गया? पश्चिम बंगाल का जो कोलकाता है वो हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। दिल्ली, यमुना, पटना, गंगा नदी के किनारे बसा है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? मतलब नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल। तो आपको पता होगा कि नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी को की गई। तो उस समय पहले इसके जो थे कौन थे? इसके जो अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री। तो प्रथम अध्यक्ष कौन हो गए? जवाहरलाल नेहरू। वर्तमान अध्यक्ष कौन है? श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी। तो आंसर क्या हो गया आपका? ख।
अगला क्वेश्चन देखा जाए पच्चीस नंबर, निम्नलिखित में से भा, कौन भारत का सबसे बड़ा पत्तन है? तो पत्तन मतलब बंदरगाह, सी पोर्ट इसको अंग्रेजी में कहते हैं। लार्जेस्ट पोर्ट पूछ रहा है, सबसे बड़ा पत्तन। तो भारत का सबसे बड़ा पत्तन कौन है? हल्दिया, पारादीप, मार्मागांव, मुंबई। तो आपको पता होगा सबसे बड़ा पत्तन जो है ये मुंबई है। मुंबई पत्तन का नाम क्या है? नहावा शेवा भी कहा जाता था, वर्तमान नाम इसका है जवाहरलाल नेहरू पत्तन। तो मुंबई सही आंसर हो गया, सबसे बड़ा पत्तन भारत का मतलब बंदरगाह, जहाँ पर पानी जहाज रुका करता। भारत में रेल प्रणाली को कितने मंडलों में विभाजित किया? रेल जोन या रेल मंडल, ठीक है। तो कितना है? पहले सोलह था, अब ये कितना हो गया? सत्रह हो गया। तो बिल्कुल सत्रह जो है ख नंबर आंसर इसका सही है। अगला क्वेश्चन मैंने कहा निम्नलिखित में से किस गैस को लाफिंग गैस के नाम से भी जाना जाता है? N O two, S O two, C O two, H two S. तो आपको पता होगा कि नाइट्रस ऑक्साइड जिसको कि एन ओ टू कहते हैं, ये क्या है? आपको लाफिंग गैस है। इसको अगर छोड़ दिया जाए आपके सामने में तो आपको बिना सोचे समझे आपको हंसी आने लगी कि इसकी वजह से क्या होता है, इसे लाफिंग गैस कहते हैं। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा बढ़ने का परिणाम है भूमंडलीय तापमान में वृद्धि, मतलब ग्लोबल वार्मिंग जो है उसमें बढ़ोतरी, ग्लोबल टेम्परेचर में बढ़ोतरी, वायु प्रदूषण, बाढ़ और सूखे का बढ़ना, इनमें से सभी। तो मेरे ख्याल से आपका वायुमंडल का तापमान बढ़ेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगा तो वायु प्रदूषण बढ़ेगा, वायु प्रदूषण बढ़ेगा तो बाढ़ और सुखाड़ की समस्या उत्पन्न होने की संभावना रहेगी, इसलिए आंसर होना चाहिए इनमें से सभी। तो ठीक है, अगर आपको दूसरा लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करते हैं। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, जो पार्ट थ्री होगा। तब तक के लिए आपसे अलविदा चाहेंगे। लेकिन एक बार अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें, और चैनल में नहीं है तो मेहमान हैं तो नए मेहमान हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए तब तक के लिए धन्यवाद।